हम जुज नमबर 22 शुरू करते हैं सुरत अहजाब कर रहे हैं आयत नमबर 31 से हम इंशाला कंटिन्यू करेंगे हमने 30 तक कर लिया था और इसमें हम शौर्ट समरी कर रहे हैं इच एन एवरी आयत देख रहे हैं शुरू करते हैं और तुम मेंसे जो अल्ला और उसके रसूल की फर्मा बर्दारी करेंगे और ने कमल करेंगे तो हम उसको दुगना सवाब अता करेंगे और उसके लिए हमने इज़त की रोटी तयार कर रखी है इससे पहले जब हम जुज एंड हुआ था यहां पर क्या देखे थे दुगना अजब अब यहां पर रिवार्ड भी इट्स लाइक दुगना तो इसमें हम देखते हैं आयत में आयत नंबर थर्टी वन में जो उबे करते आल्ला को और रसूल शल्ला अले इसलम वतामल सालिहन और जो अच्छे अमल करें नूतिहा अजरहा मरतें हम उनको दुगना सवाब देंगे तो दुगना सवाब reward भी क्या हुआ? दुगना हुआ वा आतदना लहा रिस्कन करीमा और हम उनको अच्छा बेहतरीन रिस्क देंगे तो रसूल आला सल्ला सलम की जो wives थे उमहातल मुमिनीन वो क्या है? रोल मॉडल है हम सब के लिए और हम यहाँ पर देखते हैं उनका जो position है compare to others, उनकी responsibility ज़्यादा है, उनका sacrifice ज़्यादा है, उनका अजर ज़्यादा है उनका reward भी ज़्यादा हुआ तो रसूल आला सल्ला सलम की जो wife थे वो ordinary women नहीं थे वो सिर्फ wives ने थे और वो क्या थे? मौलिमात थे वो teachers भी है हमारे, specially आप आईशा रदियाला नहा को देखिए वो किस तरह teach करे? कितने लोगों को हदीसें बयान किये, रसूल आला सल्ला सलम की personal जो life थी, अखलाख था एक जो जिस तरह की उनकी अबादत थी, जैसा night worship कैसी थी, वो सारा narration किस से हुआ आईशा रदियाला नहां ने बहुत सारे हदीसें कोड किये ना तो हम यहां देखते हैं, जो wife है, रसूल आला सल्ला सलम के, उनकी sacrifices भी बहुत है उनका position बहुत बड़ा है, क्योंकि उनका reward भी इन्शालला बहुत बड़ा होगा तो उनकी जो wife से, यह willingly अपने दिल से आखिरत चूस करें और यह दुनिया की जो भी जिन्दगी है, वो sacrifice कर दिये जो भी comforts थे इस दुनिया के, वो छोड़ दिये सब hardship लेने के लिए तयार है अब आप देखिए भूक, hunger जो है, मैंने जैसे पहले भी बताया कि इनके पास खाना three meal course ऐसा नहीं होता था three time, two times भी खा लिये और वो भी दो चीजें होते थे पानी और खजूर, तो ऐसा हम जो समझ रहे ना, आजकल के उसमें जो luxury है, it's not so, it wasn't easy, लोग कहने के लिए बयान करते हैं, लेकिन आप सूची उनका मरतबा भी कितना जादा हो है तो आईशा रदियालान, हाँ, जो है जब रसूल आला सलासलम कुछ भी नहीं था, तो बोलते के oil जो है ना, bread को लगा के खाते थे, ये भी एक चीज़ आती तो उनके पास एक, मतलब, सालन जो हम कहते हैं ना, वो भी नहीं था उसके ओपर survive करते थे, तो imagine करिये, जब हम रोजा रखते तो हम चाहते कि नहीं, सारे चीज़े हों, specially सुहूर में, और जब रोजा खोलना चाहते तब भी भी हम चाहते एक noble provision, अच्छा अजर देने वाले है, अच्छा करीम, तो ये अच्छा अजर देने वाले है, अच्छा करीम, तो ये अच्छा चीज़ के उपर, जो इनकी personal choice थी, दीन को चूस किया, दुनिया के उपर, और फिर आखिरत को चूस किये, दुनिया के उपर, तो अल्ला इनका जो sacrifice है, बोल रहे हैं कि waste में करेंगे, और उनके जो efforts है, अल्ला के वो सब छोड़ ले, वो बहुत difficult था, as a woman हम समझ सकते न, जैसा हम चाहते कि अच्छे nice clothes हो, अच्छे कपड़े हो, और comfortable life हो, जैसे कि हम चाहते कि अच्छे हमारे linens अच्छे हो, मतलब पढ़दे अच्छे हो, और हमारे हर चीज़ घर की अच्छी हो, एक woman की weakness है न, men's को ऐसा ने चाहिए, उनको कोई difference ने पढ़ता, हम हर चीज़ match कर रहे हैं या नहीं, घर का कैसा, मतलब they don't matter, लेकिन हमारे लिए है कि छोटे-छोटे चीज़े बहुत matter करते हैं, for example, अगर आपको कोई particular कोई चीज़ चाहिए घर की, तो उसके लिए आप इतनी ज़्यादा stores घुमते और shop around करते, फिर online देखते, फिर एक store से दुसरी store जाते, इसमें काफी time spend करते, जब महातिल मौमिनीन को तो देखिए, वो ऐसा ने करें, वो ऐसा time spend ने करें दुनियादारी में, वो सिर्फ और सिर्फ दीन के हरीस थे, वो आप ﷺ के साथ बराबर actively involved रहते थे, अब आप देखिए, for example, कोई scholar की निसाल ले लिए, तो अगर आज भी दुनियादारी उसमें देखिए, कि लोग क्या करते, अपनी immediate family का, उनके पर असर होता, अगर एक अच्छी माँ है ना, ऑलाद पर बराबर असर होता, एक अच्छी माँ अपनी बेटी को साथ लेके, जो जो चीजें पढ़ रहें, सीख रहें, तो वो automatically वो उलाद में भी आ जाएगा, तो ये हमारा तरीखा होना चाहिए, इस तरह हम सिखाना चाहिए, इस तरह रोल मौडल बनना चाहिए, और हम ये नहीं कह रहें कि घरों को जो है ना, एकदम garbage dumps बना दो, लेकिन इतनी ही दुनियादारी करो, जितनी करना चा में हम घर का ख्याल भी रखना है, as well as हमारा जो दीन है में मकसद, जो अच्छा दीन देना चाहिए, अच्छे माएं एक अच्छा दीन देंगे उलाद को, तो parents का बहुत बड़ा हाथ होता है, तो अमोहातिल मुमिनीन का बहुत बड़ा हाथ है, अब आयत नंबर हम 32 में दे उस्वी औरतों की तरहा नहीं हो, अगर तुम परेजगार रहना चाहती हो, तो बात करने में नर्मी मत करो, कि वो शक्छ जिसके दिल में मर्ज है, उसको कोई उमीद पैदा हो, और दस्तूर के मताबिख बात कहो, या निसाई नबी, फिर यहां मुकातिब है, निसाई नब मतलब ऐसी नर्मी से ऐसी बात मत करो, और फिर यहां पर बता रहें कि बातचीत कैसी होना चाहिए, एक एटिकेट्स कैसी होना चाहिए, देखिए, उनका जो स्टाटस है, वो महातिल मौमीनी, वो नॉर्मल नहीं है, वो वाइफ है, प्रॉफिट स. अले लिए, और वो रोल बहुत जादा इंट्राक्शन हो सकता ना, जिसा घर पे कोई लोग आ रहें, क्योंकि आप स. अले लिए, बात करने के लिए, सीखने के लिए, बहुत कुछ आते थे, तो बात तो करना पड़ता था, तो अब यहां पर एटिकेट्स बताय जा रहें कि किस तरह होना चाहिए, बहुत केरफुल होना चाहिए अपनी स्पीच में, जब आप नामहरम से बात करेंगे, तो केरफुल होना चाहिए अपनी स्पीच में, फस्ट और फॉर्मोस्ट, बहुत सॉफ्ट ने होना चाहिए, इतना सॉफ्ट, इतनी नर्मी से बात ने करना चाहिए, कि आपकी आगे क बात्चीत continue हो रही पस to the point बात करना चाहिए आगे की बात इतनी soft बात कर रहें इतनी मुलाइम बात कर रहें कि आगे की बात conversation कर रहें फिर further discussion हो रहा नहीं इतना नहीं और harsh और route भी नहीं होना चाहिए बत्तमीजी कर रहें बहुत जोर से तकबूर से बैसा भी नहीं करना चाहिए straight forward हो to the point बात करो जो बात को करना है focus रहो उतनी ही बात करो that's it और हम ये देखना चाहिए कि नान महरम के साथ चाहे वा कोई भी हो मस्जिद के कोई ब्रदर हो घर में कोई ना महरम हो हमारे जॉब पे हो कहीं पर भी हो बहुत हस हस के बात नहीं करना है गीगल कर रहें हस रहें और बहुत जादा बात कर रहें और ऐसी बात चीद नहीं करना है जैसा हम husband से करते या अपने own ब्रदर से करते या अपने बच्चों से करते या महरम रिष्टों से जो हम जोग करते या मजाख करते ऐसी बात चीज़ ने करना है इसके लिए इंस्ट्रक्शन है तो थोड़ा केरफुल है नहां है और परसन लोगों के दिल में क्या है फितना हो सकता कोई डिजीज हो सकता और every person उसके दिल का हाल हम नहीं जान सकते कौन strong है कौन weak है लेकिन हम ऐसा भी नहीं कह सकते कि अच्छा वो इनसान बहुत ही उसका character अच्छा नहीं है we are not saying that लेकिन सब एक normal human being है सिर्फ Prophet ﷺ ऐसे थे innocent थे वो नजर उठा के भी नहीं देखते थे और कभी वो औरत का हाथ भी देखना पसंद में करते थे ना महरम की बात मैं कह रही हूं तो यहां पर हम यह बात का ख्याल रखना चाहिए तो जब बात करे वा कुलना खवलन मारूफा तो जब बात करे खवलन मारूफा अच्छी भली बात करो सीधी बात करो उतनी ही बात करो और क्लियर बात करो प्रिसाइस क्लियर सही बात करो बहुत ज़्यादा हसने की जरूरत नी है बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होने की जरूरत नी है बहुत ज़्यादा बात चीट करने की जरूरत नी है बहुत अन्नेसेसरी बात करने की जरूरत प्रिसाइस क्लियर उसके बाद मूब ऑन हार्ज भी ने होना को फॉलन मारूफा ये सिर्फ और सिर्फ ये एटिकेट्स है ना महरम के लिए तो हम अब आप देखते हैं कि एक वुमन के हाथ में है वो अपने आपको किस तरह कवर कर रही है आप हेड टू टो पुरा हिजाब प खाब पेने वे हैं लेकिन आप इंटराक्ट कैसा कर रहे हैं आप ऐसा तो नहीं बहुत ज़्यादा उनसे बात कर रहे हैं फिर आगे कान्वर्जेशन कर रहे हैं आपको टू दी पॉइंट तो बात करना पड़ेगा तक कभी आपको दूसरे नामेहरम ब्रदर से इंटराक् एक हदिन रखेंगे आप कोशिश करेंगे एक चार लोगों के सामने बात करें वन टू वन ने करना चाहे फोन पे हो या चाटिंग हो या नहीं तो इमेल हो या नहीं तो कोई भी अगर बात करना भी है तो दी पॉइंट और फूर्दर कन्वर्जेशन को आप स्ट्रेच ने करेंगे या आपको दीन के तालुक से ही वो सकता कभी आपको इंटराक्ट करना पड़ रहा है तो चार लोगों के सामने या ऐसी बातशीत रखें जो जितनी जरूर है उतनी ही फिर यहां पर अल्ला तला फर्मा रहें आयत नंबर 33 में 32 में के बिकॉलन गत्मा अल्लजी फी मतलब कुछ लोगों के दिल में बिमारी हो सकती वो कुछ और सोच सकते लेकिन हमारा लहजा हमारी बातशीत और हम चलते किस तरह है हया का तफाजा यह यह नहीं कि आप हेड टू टो कवर कर लिए और चलने का अंदाज ऐसा बेतुका है यानि तो हेड टू टो कवर तो कर ल सारे चीजें मैटर करते चूंकि हम यह खिया लखना और कुछ लोगों का सोचना है यह है कि सिर्क एमारा दिल मूमिनीं के ले था और हमारे ले ले यह गलत बात हैα में कि अपने घरों में और हम सब के लिएüyor और तुम अपने घरों में करार से रहो और अल्ला तो यही चाहता है ए नभी सल्लेला लिएसलम के घरवालो तुम से ना पाकी माइल कुचाए कुचैल निकाले सब दूर कर दे और तुम को पाक साफ कर दे तो यहां पर अल्ला तो घर में रहो और अपनी ब्यूटी दूसरों को डिस्प्ले मत करो जैसा के जहालत में करे अजवाजन मतहरा के लिए है यह पहले और फिर उसके बाद दूसरों के लिए तो यह आयत में बेसिकली क्या है वोमेन को डिस्करेज करा कि बहुत जादा आप पब्लिकली आप बार बार लोगों के सामने जब आप जा रही तो किस तरहा आपका वेया dressing यहां से मनानी नहीं किया जा रहा कि नहीं बिलकुल तुम मत जाओ you can't go तुम घर में रहना हैं काई निकलना नहीं नहीं आप जरूरत के तहद आप जाएंगे लेकिन किस तरह जाएंगे ऐसा नहीं कि आप नुमाया हो कि सुब लोगों का attention आप की तरफ हो आप particular way में dressing कर रहें particular way में बाद कर रहें उससे यह नहीं कि सबका attention आप जब बाहर जाएंगे तो एक certain way में जाएंगे वो अल्ला यहां खुरान में बता दिये लोग कहतें कि अच्छा कहां लिखे वाए कि हम जल्बाप पेना हैं या गाउन पेन कि अपने आपको cover करना है हम जो कपड़ों में वो ही जा रहें मतलब बहुत इस पे बहस करते है समयना वाताना हमारा काम है हमने सुना और हमने अमल करा एक मुमिन का किरदार एक मुमिना का किरदार यह होना चाहिए ना के हम बहसें करें या बातशीत करें there is no need for that तो यहाँ पर हम देखते हैं तबरुज क्या है तबरुज बुरुज से है बुरुज क्या है टावर को कहते है तो जब आप देखते हैं कहीं पर आप drive कर रहे हैं आप downtown में enter हो रहे हैं तो वो भी ज्यादा जो मोटे जो लोग रहते एकदम से दिख्या आते तो तबरूज क्या है बुरूज मतलब एक बड़ा सा टावर जैसा रहता वैसा तो हम जो मीनिंग यहाँ पर है वुमेन ऐसा डृस अप कर रहे हैं स्टाइल कर रहें जहाँ अपने आपको कैरी कर रहें कि जब दूसरों से इंटराक्ट कर रहें तो उनका अटेंशन गेन कर रहें मतलब अगर कोई लोग बोलते कि अच्छा नहीं जल्बाब भी पहने तो सुब लोग नोटीस करते हैं अच्छा नोटीस भी करें तो अगर आप सही तरीखे से जल्बा पहन रहे हैड टू टो कवर कर रहे हैं और आपका लूज गार्मेंट है आप पूरा नखाब ले रहे हैं अगर वो देखना भी चाहे चलो ठीक है अगर बात के लिए कॉन्वर्जेशन के लिए अगर मैं ये बात भी करूं तो क्या नज़र आएगा उनको सिवाए आँखों के और हाथ के बाज लोग तो गलव्स भी पेंते सौक्स भी पेंते तो क्या नज़र आएगा तो क्या वो एट्राक्ट होंगे उस तरह से देखके नहीं अगर आप सर्वे करो ना के जो बिलबोर्ड्स है बड़े बड़े जो बिलबोर्ड् चाहे वो कपड़ों का आड़ो औरत को नुमाया दिखाया जाता उसका फेस और उसकी बॉड़ी ताके वो क्या है बुरूज है वो क्या है तबरूज है वो अपरेंट है वो ओपन है जब आप पासबाई होते आप एक बड़ी होडिंग देखते तो आप बराबर उस पे खम होते हैं और सही नहीं होते लेकिन यहां बात कह रही हूँ किस तरह लोगों का रुझान होता है कैसा आख एकदम से देखना शुरू करती है तो यहां पर जब आप क्यारी कर रहें जलबाप और नखाब तो आप लाउडली बात मत करिए गिगल मत करिए और चलने का इतना पर्फियूम डाल लें कि दूर से भी आपकी खुश्बो आरी यह सुब तबरुच है या ने तो फिर हातों में इतनी ज़्यादा महंदी या नेल पॉलिश या लांग नेल्स है कि वो नज़र आ रहें अगर आप गलवस पें लिए लिए आपके नेल्स कितने वैसे त लोग एट्राक्ट हो तो इसमें तबरुच में यह सारे चीजे हैं हम देखना चाहिए हमारे तरफ से कोई एट्राक्ट ना हो और रसुल लिए तीन चीजे हैं जो डिस्रक्शन है एक किसी का हजबन एपसेंट है और उसके वोर्ली नेट एंड शी डिस्प्लेज हर फितना है और एक वोमेन को अपने आपको खुद अच्छे से क्यारी करना है हम ऐसा ना हो कि हम लोगों के लिए फितना बन जाए यानि ऐसी चीज़ हम ना करें कि लोग आँख उठा उठा के देखें तो इसका बेस तरीखा क्या है चाहे हमारे साथ अपने भाई रहते हो हस जही टाइम पर अगर आपके कपड़े टाइट है या आपके पास बहुत जादा परफ्यूम डाली जो भी है वो सही टाइम पर वो बोलना चाहिए कि नहीं यह सही नहीं है आप इस तरह से मच चाहिए सही चीज़ तो वो है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब महातल मुमि बाहर भी जाते थे वार पे भी जाते थे तो अंदर नेकलेस जैसा आईशा रदियालाना का नेकलेस गुम गया था तो वो अंदर नेकलेस पेने वे थे लेकिन उपर से पुरा जिलबाब और सुब कवर करे वे थे आप अंदर अच्छे तयार हो सकते हैं नोबडी स्टॉप ऐसे कपड़े या ऐसे अपने आपको क्यारी ने करें कि हम recognize हो जाए हम नहीं चाहते ऐसा और वैसे ही एक हदीस में आता कि वो ही लोग enter होंगे जो अपने आपको अच्छे से क्यारी करेंगे कि लोग कितना भी बुरी dressing कर रहें कुछ भी कर रहें आपको odd समझ रहें फिर भी आप अपने आपको शरम हयास है जो अल्ला के एकामात है वो कर रहें तो वो ही लोग है जो जन्नत में जाने वाले हैं और हसनल बस्री फरमाते हैं कि हम अगर किसी के साथ बैट रहें और वो औरत के हाथ में finger rings है या उसके नाकुन बड़े है या उसका हैना मतलब महंदी रहें तो ये भी appreciating नहीं है ये भी सही बात नहीं है और एक सहाबा कहते हैं कि मैं एक औरत का हाथ देखके मैं अपना direction change कर लिया क्योंकि मैं नहीं चाहतूं कि मैं मेरी आँख वो हो further और मैं कोई अपने आपको you know attract that's how it is important तो हम अपने आपको कोशिश करना चाहिए कि हम व रसूलिया नहीं के सिर्फ आईशा रदिया लाने दूसरे वाइपस भी जैसा हफसा रदिया लाना वो भी इतनी ज़्यादा मतलब पढ़ना पढ़ना मतलब इन लोगों को समझना लोगों को आगे दीन पहलाना और हफसा रदिया लाना का ये बात famous है कि उनकी अपना मुसह था क्योंकि उमर रदिया लाना को मुसहफ दिये थे तो अफकोस knowledgeable थे ही होंगे बोलके उनके पास मुसहफ था ना तो इनके पास दीन की तालिमात भोत है तो हम तबरुच से बचना है अननेसेसरी और तबरुच क्या है बाज अगत हम हिजाब पेन रहें सब जेलबाब पेन नहीं हैं और हमारी डिगनिटी हमारे हाथ में हैं हम अपनी डिगनिटी लेके चलना है किसी को हम बताना नहीं है हम उतनी ही बात करना है जितना करना चाहिए और वजकुना मा युतला फी बयूतिकिना मिन आयाति लाह वाल हिकमति इनल्लाह कैना लतीफन कबीर आयन नमर 34 में देखते हैं कि और तुम याद रखो जो अल्ला की आयतें तुम्हारे घरों में पड़ी जाती हैं और हिकमत की बातें सुनाई जाती हैं यखीना बड़ा ब बारिक बीन अल्लाह सुप चीज जानता है इवन हिडन सीक्रेट जो है वो सब जानता है तुम अपनी ब्यूटी बताओ ने बताओ क्या उससे तबरुच कर रहें या नहीं कर रहें अगर आप हिजाब पेन रहें और ऐसा हिजाब मत करिये कि सिर्फ आदमी के डर से या अप अपने भाई के अपने वालिद साब के आप अपना अल्लाह के लिए करिये और इतना अच्छा क्यारी करिये कि कोई कुछ देखी न सके चाहे आपका फिगर हो आपकी परस्नालिटी हो कुछ भी नहीं और यहाँ पर बताया जा रहा के जो आयतें घर में सुनाई जाए तो ख कुरान पढ़ने यह जो तिलावत की बात हो रही ना यह कुरान के लिए यह दुनियावी किताबों के लिए नहीं और रहा वसकुना मा युदलव वयुतुकिना तो किताबें पढ़ना सुनाना उसकी बात हो रही इससे पहले मैं आपको जो एक बात मैं मिस कर दी थी 33 आयत म आपको एक बताना चाहतेंगे 33 आयत में आप जरूरते तहद आप बाहर जाएंगे अपना काम भी करेंगे लेकिन आप dignified way में अपने आपको carry करेंगे there is nothing wrong आप job कर रहें आप नामहरम से interact करना पड़ता लेकिन आप एक boundary रखेंगे आपको मत जाओ आप confine हो जाओ घर में ही आपको seal करके रखना है बिलकुल prison कर देना that's not the thing आप पड़ सकते लिख सकते आप job कर सकते लेकिन ये कोशिश करिये कि एक boundary है woman के लिए जो मुसल्मान है उसकी आप ख्याल रखना है जैसा कि हम हैंडशेक ने करते एक डिस्टेंस रखते जादा conversation ने करते और जो जरूरत के तहद आपको जाना है drive करना आप करिये लेकिन आप याद रखना है end of the day आपको एक boundary रखना है अच्छा आएत नमबर 34 में हम देख रहे हैं बसकुना मा युदलक फी बूयूति किना जो पढ़के सुनाने की बात हो रही या खुरान की बात हो रही मिन आयाति ल्लाहि वलहिक्मा अल्ला की आयते और हिकमत क्या है यहां पर जो सुनत की बात हुरी इननलाह काना लतीफन ख़दीरा और अल्लाह खुब वाकिफ है हर चीज़ से तो खुरान पढ़ना सीखना सीखना तो तालीम इल्म बहुत इंपॉर्टन्ट है यही चीज़ है जो हम अपने तोर पे खुद सीखना चाहिए सिखना चाहिए यह मरते दम तक यह हमारे अंदर होना चाहिए हम हरीस होना चाहिए अगर आप सिर्फ एक साल या दो साल का कोर्स करेंगे जितने भी साल है आप कोर्स करेंगे और उसके बाद छोड़ दिग तो यखीन मानिया आप भूल जाएंगे हदीस में आता कि आप इस तरह भूल जाएंगे जैसा कि अगर कैमल को टाई करे और अंटाई कर दिये कैमल तो कैसा रन अवे हो जाता कैमल उसी तरह जैसा कैमल भाग जाता ना वैसा तो हम खुरान पढ़ना सीखना सिखाना एक मौलिमा बनना है और ये तालीम हम घर से शुरू करना है और जैसे मैंने बताया था हफसा रदियालानों का खुद का मुसहफ था तो लोग आके उनसे पूछते थे तो आप भी एक मौलिमा थी आईशा रदियालानों हमारे लिए ब रूल्स उसको अबाइट करना है वो हदों को पार नहीं करना है आप जरूर दीन का काम करिए लेकिन वो हद में रहे आयत नमबर 35 में देखते बेशक मुसल्मान मर्द और मुसल्मान औरते मुमिन मर्द और मुमिन औरते फर्माबरदार मर्द और फर्माबरदार औरते रास खेरात करने वाले मर्द और खेरात करने वाली ओरतें रोजा रखने वाले मर्द और रोजा रखने वाली ओरतें अपनी शरमगा की हिफाज़त करने वाले मर्द और अपनी शरमगा की हिफाज़त करने वाली ओरतें और अल्ला को कसरत से याद करने वाले मर्द और अल्ला को कस मतलब ये लिस्ट ओफ जो qualities बताए मर्द और ओरत दोनों में भी है और उनके लिए क्या है लाहु मगफिरत वाजर अजीमा उनके लिए मगफिरा है मतलब फर्गिवनेस है और बहुत बड़ा अज़र है तो मगफिरत भी है और बड़ा अजर भी है तो यहाँ पर अल्ला को कसरत से याद करना सूरत अल्य इमरान में आयत नंबर 191 में है और क्या है जिकर करते हैं दिन रात और रसूलियला स Kiss rpm क्या है मुफर्डून क्या है वो लोग है जो सहाबा अक्राम रसूलियला स Lex सम्प न बताते हैं मुफर्डून यहां रड़ दोस मैं एन वोमें जो औरते हैं और मरद जो अल्ला को बहुत कसरत से याद करें तो हम भी चाते हुए वजाकिरीन अल्लाह कसीरन वजाकिरात अल्ला को हम कसरत से याद करने वाले हो